धाकड़ खबर, बेखौफ जुबां, बेबाक अंदाज। धाकड़ खबर में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ हूं अकरम रईस खान। दिल्ली के पुलिस कमिश्नर हैं एस एन श्रीवास्तव। पिछले साल जब तीन दिनों तक लगातार दंगा हुआ, उसके बाद जो पुराने कमिश्नर थे उनको टाटा बाय बाय कर दिया गया और उनके बाद इनको चार्ज सौंप दिया गया और इसी उम्मीद में चार्ज को सौंपा गया कि ये दिल्ली की कानून व्यवस्था को बेहतर रखेंगे। लेकिन जो परसों हुआ दिल्ली के अंदर, वो सारी दुनिया ने देखा है कि किस तरीके से पुलिस वाले जो है तीन सौ से ज़्यादा घायल हुए हैं, अस्पताल में भर्ती हैं। आज की खबर ये आ रही है कि पुलिस कमिश्नर उनको देखने जा चुके हैं, अब अमित शाह उनको देखने जाएंगे। किसानों की सुध लेने वाला कोई नहीं है, डेढ़ सौ के करीब वो लोग मर चुके हैं, उनके घर पे जाने की फुर्सत किसी के पास नहीं है। अच्छा, किसानों को छोड़ भी दीजिए, हम सिर्फ पुलिस को लेकर यहाँ बात करना चाहते हैं। कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की एस एन श्रीवास्तव जी ने, तीस घंटे बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की, यही पहला सवाल है। दूसरे प्रेस कॉन्फ्रेंस में जिस तरीके से उनका व्यवहार दिखाई दिया और जो उन्होंने मुद्दे उठाए उसको लेकर बहुत सारे सवाल खड़े हो जाते हैं। वो कहते हैं कि साहब हमें तो पच्चीस तारीख की शाम को ही पता चल गया था क्या होने वाला है, तो भैया आप कैसे पुलिस कमिश्नर हो जब आपको पच्चीस की शाम को पता चल गया तो छब्बीस को आपने ये सब क्यों होने दिया? और दूसरे ये भी वो कह रहे हैं कि हमारी पुलिस ने गोली नहीं चलाई, हमारी पुलिस ने शांतिप्रिय रास्ता इख्तियार किया। तो क्या पुलिस को शांतिप्रिय रास्ता इख्तियार करने के लिए खड़ा कर रखा था हथियार देके? और आगे वो कहते हैं कि किसानों ने भरोसे का खून कर दिया, ये लोग किसान नहीं हैं, मिलिटेंट हैं, उग्रवादी हैं। तो कैसे देखा और समझा जा सकता है उनकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस को और उनकी जो बॉडी लैंग्वेज है, कहते हैं ना टोन बहुत कुछ बताती है, तो उनकी जो बॉडी लैंग्वेज है वो क्या बयान करती है, इन सबको समझने की कोशिश करेंगे। स्काइप के जरिए हमारे साथ जुड़ रहे हैं रवि अरोड़ा जी, देश के जाने माने वरिष्ठ पत्रकारों में उनका नाम शुमार किया जाता है, आए दिन अखबारात में उनके आर्टिकल छपते रहते हैं और पीपल्स टुडे के वर्तमान समय में वो संपादक हैं। बहुत सारे आईपीएस ऑफिसर उन्होंने अपने जीवन में देखे हैं, तो इन आईपीएस ऑफिसर को लेकर उन्हीं से समझेंगे। बहुत शुक्रिया सर वक्त देने के लिए।
धन्यवाद, नमस्कार।
मेरा पहला सवाल आपसे यही है कि जो बॉडी लैंग्वेज दिखाई दे रही है एस एन श्रीवास्तव जी की, आपने बहुत सारे आईपीएस ऑफिसर देखे होंगे, उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी देखी होंगी, आप करीब में जाके मिले भी होंगे, उससे तुलना करके थोड़ा बताइए क्या कहलाती है उनकी बॉडी लैंग्वेज?
अकरम जी, मैं आपके सवाल को थोड़ा और आगे से शुरू करता हूँ। सबसे पहले तो ये जो घटना हुई है 26 तारीख को, जो उत्पात किसानों ने या किसानों के नाम पर कुछ खुराफातियों ने किया है, उसकी मैं मजम्मत करता हूँ और ये बड़ा ही खेदजनक है।
जी।
और आप और हम तमाम तरह के जो डेमोक्रेटिक पत्रकार हैं, जो सेकुलर हैं, जो देश में गण का तंत्र चाहते हैं, वो कहीं ना कहीं अपने आप को किसानों के साथ खड़ा हुआ पाते थे।
जी।
और इस वारदात के बाद, इस घटना के बाद वो सभी लोग दुखी हैं और अपने आप को ठगा महसूस कर रहे हैं।
हम्म।
<clears throat> उसी क्रम में मैं आगे बात करता हूँ, जो ये सब कुछ हुआ उसको लेकर हम किसानों को जितना दोषी ठहरा सकते हैं उतना ही इस मामले में पुलिस भी दोषी है।
हम्म। जी।
पुलिस किस तरह से दोषी है उस पर अब हम बात करेंगे।
हम्म।
किसानों के दोष तो सामने आ ही गए हैं, पुलिस ने विस्तार से बताया है, अखबारात तमाम तरह के मीडिया किसानों के ही दोष को अंडरलाइन कर करके बता रहा है, लेकिन पुलिस पर आमतौर पर बात नहीं हो रही।
हम्म। जी।
आज हर हम आप और हम पुलिस पर बात करने के लिए बैठे हैं।
हम्म। जी।
<clears throat> देखिए, जो आपने कहा बॉडी लैंग्वेज की बात, तो मैं तो बिल्कुल स्पष्ट तौर पर कहूंगा कि एक कठपुतली की तरह श्रीवास्तव जी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठे हुए दिखाई दे रहे थे।
हम्म। हम्म।
उनके पीछे कहीं कोई अज्ञात शक्ति है, कोई अदृश्य पंजा है जो उनको गाइड जैसा कर रहा था, वैसे वो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करी।
हम्म। हम्म।
26 तारीख को पुलिस की जो भूमिका थी वो भी केवल इतनी भर थी कि जितना बता दिया गया उतना कर दिया गया।
हम्म।
अब इसको आप इस नजर से देखें, जो आपने कुछ सवाल उठाए, तीन सौ चौरानवे पुलिसकर्मी घायल बताए हैं पुलिस कमिश्नर साहब ने।
जी। जी।
उसमें से कई आईसीयू में हैं, किसी का हाथ टूटा, किसी का पांव टूटा, किसी का सर फटा, कोई बेहोश है, कोई किसी की हालत बहुत ज़्यादा खराब है।
जी।
एक किसान की भी मौत हो गई, वो कहते हैं ट्रैक्टर पलटा, किसान के परिवार वाले कहते हैं कि गोली चली।
हम्म। जी।
बहरहाल ये तो अभी जांच से पता लग गया कि उस किसान की मौत कैसे हुई। और करोड़ों रुपए की संपत्ति जो जाया हुई, और जो हमारा राष्ट्रीय स्मारक है पुरातन विभाग का लाल किला, जिसको देश की अस्मिता से जोड़ा जाता है, उसमें भी नुकसान पहुंचा।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
<clears throat> किसानों की भूमिका स्पष्ट है कि किसानों के बीच में कुछ खुराफाती घुस गए, उन्होंने तमाम तरह के ये जो भी दंगा फसाद हुआ वो उन्होंने किया।
जी।
पुलिस की भूमिका देखें, दो तारीख को पुलिस कमिश्नर बताते हैं कि दो तारीख को हमको पता लग गया था कि 26 तारीख को ये ट्रैक्टर मार्च करेंगे।
हम्म। जी।
उसके बाद उन्होंने किसानों को समझाने का प्रयास किया और उसके बाद उनके फिर कुछ रूट तय किए, फिर उसके लिए शर्तें तय करी।
जी।
पुलिस कमिश्नर साहब के अनुसार पांच दौर की बैठकें उनसे हुई किसान नेताओं से, टेलीफोन पे भी दर्जनों बार उनकी बात हुई जैसा कि उन्होंने बताया।
हम्म। हम्म। जी। जी। हम्म।
मैं चूंकि खुद पर्सनली वहां पर सिंधु बॉर्डर पर देख कर आया हूं, वहां पर भी पुलिस की आमद लगातार बनी रही, पुलिस की जिप्सियां वगैरह ये सब तमाम तरह के सुरक्षा के इंतजाम पुलिस वहां कर रही थी।
हम्म। जी।
<clears throat> एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहता हूं, वहां पर भिंडरवाला के दो जगह मैंने होर्डिंग लगे हुए देखे।
हम्म। जी।
एक जगह बहुत बड़ा काउंटर था, जो एक पूरा टेंट था, पूरा उन्होंने अपना शामियाना लगा रखा था, जिस पर सिख फॉर जस्टिस के झंडे लगे हुए थे।
हम्म। जी।
वो सिख फॉर जस्टिस एक वो संस्था है जो खालिस्तान समर्थक है और 2019 में उस संस्था को हिंदुस्तान में बैन कर दिया गया।
जी। जी। जी।
तो वो बैन की हुई संस्था वहां पर थी।
हम्म।
भिंडरवाला के वहां पोस्टर लगे हुए थे, बड़े-बड़े बैनर लगे हुए थे। ये ठीक है, उसके साथ जो नारे लिखे हुए थे या जो मांगे थी वो किसानों से रिलेटेड थी, और सिख फॉर जस्टिस में भी कहीं को खालिस्तान जैसी कोई बात नहीं थी कि खालिस्तान की मांग कर रहे हों।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है कि दो महीने से ज्यादा चलते हुए आंदोलन को, जिसके अंदर इस किस्म के संगठन मौजूद हैं, जो संस्था देश के अंदर बैन है, जिसके लोगों को टेररिस्ट घोषित किया जा चुका है, जो उसके मुखिया विदेशों में बैठे हैं उन्हें आतंकवादी भारत सरकार घोषित कर चुकी है, उन सब लोगों की मौजूदगी वाले एक आंदोलन को आप इस वजह से अनुमति दे रहे हैं कि उसने एग्रीमेंट किया आपसे।
जी। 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 जी।
ये क्या कोई दो कंपनियों का कोई समझौता था क्या?
हम्म।
क्या इस तरह के एग्रीमेंट पार्टीशन से पहले या पार्टीशन के बाद भीड़ के और पुलिस के बीच में कभी कोई एग्रीमेंट हुआ है?
हम्म। हम्म। जी।
उन्नीस सौ बयानवे छह दिसंबर आपके सामने है, बाकायदा सुप्रीम कोर्ट में एक मुख्यमंत्री हलफनामा दे देता है, बावजूद उसके भीड़ कंट्रोल नहीं होती।
जी।
तो भीड़ और पुलिस के बीच में एग्रीमेंट होना, एग्रीमेंट शर्म, बड़ा शर्मनाक है ये शब्द इस्तेमाल जो किया जा रहा है कि हमारा उनसे एग्रीमेंट हुआ था।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
ऐसे क्या एग्रीमेंट होते हैं या कभी वो इम्प्लीमेंट होते हैं? और फिर वो कह रहे हैं कि हमने उसको संयम का दामन पकड़ा, यानी अपनी नपुंसकता के लिए वो संयम शब्द इस्तेमाल कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। जी।
ये पुलिस की नपुंसकता नहीं है तो क्या है कि जिसके अंदर सैकड़ों किसान घायल हुए, तीन सौ चौरानवे पुलिसकर्मी, उन पुलिसकर्मियों की एक एक चोट के लिए, उनके एक एक जख्म के लिए, एक एक घाव के लिए पुलिस कमिश्नर खुद जिम्मेदार हैं।
हम्म। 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 हम्म।
उनको जब एक दिन पहले पता लग गया था कि शाम को ये पन्नू एंड कंपनी वहां पर भाषण दे रही है सिंधु बॉर्डर पर, और उनके जो नीयत है वो साफ नहीं है और वो जिस तरह से करना चाह रहे हैं, उनको स्पष्ट था कि ये इम्प्लीमेंट नहीं हो पाएगा।
हम्म। जी। हम्म। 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 जी।
और बावजूद इसके रोकने के लिए क्या किया गया, जो गोले आंसू गैस के थोड़े बहुत फोड़े गए वो भी खड्डे में डाले गए।
हम्म। हम्म। आपने बहुत बारीकी से तमाम चीजों पे रोशनी डाली, मैंने बीच में टोका भी नहीं इसलिए क्योंकि कुछ चीजें लोगों के सामने जानी चाहिए। वैसे मेरी आदत है मैं बीच में रोक देता हूं, लेकिन मेरे जहन में एक सवाल यहां यह पैदा हुआ कि 30 घंटे लगे ये बताने में आकर एस एन श्रीवास्तव को, क्या आपको नहीं लगता जैसे आपने कहा कि कोई अदृश्य पंजा है जहां से इनको स्क्रिप्ट दी गई और 30 घंटे बाद इनको कहा गया कि जाइए बगल में एक एलईडी लगा लीजिए, पत्रकार की तरह वो क्लिप चलवाते थे और तमाम चीजें दिखाते थे, इसके बारे में आपका क्या कहना है?
मुझे लगता है कि ये एक सारी चीजें राजनीतिक रूप से तय की गई हैं, पुलिस के स्तर पर कुछ भी नहीं हुआ। ये प्रेस कॉन्फ्रेंस भी एक राजनीतिक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी और जो चाल ढाल, उनकी बॉडी लैंग्वेज और जो उनके शब्द और जो डिटेल उन्होंने दी वो सरासर एक राजनीतिक हैं। उसमें कहीं भी पुलिस का जो इकबाल है, वो इकबाल पुलिस का वो दिखाई नहीं देता, वो सिरे से नदारद है।
आपने कहा कि पुलिस का इकबाल नहीं दिखाई दिया, एक आईपीएस ऑफिसर का भी इकबाल नहीं दिखाई दिया। क्या आपको नहीं लगता कि अब वक्त ही ऐसा आ गया है जो चापलूस टाइप के अफसर हैं उन्हीं को पोस्टिंग ज़्यादा दी जाती है, जो कुछ करने की क्षमता रखते हैं उनको तो ऐसे ही कहीं और डाल के रखा जाता है?
ये हमेशा से होता आया है कि सत्ता में बैठे हुए लोग अपने पसंद के अधिकारियों को लाते हैं और चाहे उन्हें नीचे से ही प्रमोट करके ऊपर क्यों ना लाना पड़े, क्योंकि उनको अपने एजेंडे लागू करने होते हैं।
जी।
दिल्ली के दंगे में और इस दंगे में, ये दंगा ही इसे कहेंगे, बहुत सी चीजें सिमिलर हैं, यानी कि चीजों को होने दो और बाद में देखेंगे क्या करना है।
जी। जी। हम्म।
एक देहाती में हमारे यहाँ कहावत है, मार पीछे पुकार।
हम्म।
तो ये ये मार के पीछे की पुकार कर लेंगे, मार जो हो रही है होने दो, क्योंकि उसका नुकसान हमें नहीं है, सामने वालों को है।
जी।
जैसे दिल्ली के दंगे में नुकसान शाहीन बाग के आंदोलन को हुआ, इस तरीके से इस खुराफात में, इस जो बवंडर में, इस, इस दंगे में जो भी कुछ हुआ, उसका नुकसान किसान आंदोलन को हुआ।
जी। हम्म।
ये एक राजनीतिक फैसला था और दिल्ली पुलिस की भूमिका उसके अंदर एक कठपुतली भर की थी, जैसा बता दिया गया वैसे कर दिया गया।
जी। हम्म। आप बड़ी बात कह रहे हैं कि चाहे शाहीन बाग के दौरान दिल्ली दंगा हुआ हो और शाहीन बाग को ख़त्म कर दिया गया हो, चाहे अब ये 26 जनवरी पे बवाल दंगा हुआ हो, इसकी आड़ में किसान आंदोलन को ख़त्म करने की कोशिश की जाएगी। तस्वीरें भी आ रही हैं, 200 किसानों को गिरफ्तार कर लिया गया है, 22 एफ आई आर दर्ज हैं, तीन किसान, सैंतीस किसान नेताओं को भी नोटिस जारी कर दिया। कल गाजीपुर की बत्ती गुल कर दी गई, वहाँ पर हालात ऐसे पैदा हो गए कि लगा अभी कि पुलिस कोई लाठीचार्ज करके आंदोलन खत्म कर देगी। लेकिन हम अपने मुद्दे से नहीं भटकते हैं, पुलिस पे ही रहते हैं। आपके तजर्बे से एक चीज़ जानना चाहता हूं, दिल्ली में 3 दिनों तक दंगा हुआ सर, और यहाँ 26 जनवरी पे पूरे दिन बवाल होता रहा और आईटीओ पे पुलिस हेडक्वार्टर के बाहर बवाल हो रहा है। क्या आपने कभी देखा है कि दंगाई 2 घंटे से ज़्यादा बवाल कर सकते हैं? आप एक तजर्बाकार पत्रकार हैं, बहुत सारे आईपीएस को करीब से आपने देखा होगा और बवालों को भी, दंगों को भी करीब से देखा होगा, उस बारे में कुछ बताइए।
मैं इस पे एक छोटी सी चीज आपको याद कराता हूँ। जब चौरासी का दंगा दिल्ली में हुआ था तो एक जनसत्ता अखबार, देश का जाना माना अखबार उस समय दिल्ली में सबसे ज्यादा बिकता था, उसमें काक साहब का एक कार्टून छपता था और वो कार्टून खबरों पर भी भारी पड़ता था।
जी। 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 जी।
दिल्ली दंगे में आपको याद होगा कि बहुत लूटपाट हुई थी सिखों के घरों में।
जी।
और तीन चार दिन बाद जब पुलिस को होश आया, जब शासन प्रशासन की तरफ से, केंद्र की तरफ से, राजीव गांधी जी की तरफ से सिग्नल मिला, तो पुलिस ने फिर वो रिकवरी शुरू करी।
हम्म।
तो एक कार्टून था, फ्रंट पेज पे छपा था, वो मुझे आज भी याद है, चौरासी की बात है कि एक पुलिस वाला डंडे के बल टेढ़ा खड़ा है और मूछ पर ताव दे रहा है, उसकी बगल में बहुत सारे टीवी, वीसीआर और इस तमाम तरह की चीजों का ढेर लगा हुआ है और वो मूछों पे ताव दरता हुआ कह रहा है, उन्होंने कहा था लुटवा दो, लुटवा दिया, उन्होंने कहा था पकड़वा दो, पकड़वा दिया।
जी। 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 हम्म। <laughs> जी। बहुत अच्छे।
तो ये उन्होंने कहा हो जाने दो, तो इन्होंने हो जाने दिया।
हम्म।
अब उन्होंने कहा कि गिरफ्तारियां कर लेना, तो अब ये गिरफ्तारियां कर लेंगे, इतनी सी बात है।
हम्म। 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 ये जो पिछले मुसलसल कई डेढ़ साल से देखने को दिल्ली पुलिस के मामले में मिल रहा है, तीस हजारी कोर्ट का सीन याद करिए, वहां पे वकीलों के हाथों पुलिस पीटती है, जेएनयू में कुछ आके गुंडे नकाबपोश स्टूडेंट्स को पीटते हैं, आज तक पुलिस उन्हें नहीं पकड़ पाती है, जामिया में पुलिस फायरिंग करते हुए और लाइब्रेरी में घुस के स्टूडेंट्स को पीटते हुए दिखाई देती है। ये जो तस्वीरें लगातार उभर रही हैं, दिल्ली पुलिस की दुर्गत जो हो रही है, ये आपने कभी देखी है क्या इससे पहले?
देखिए, इसको खाली दिल्ली से ना जोड़िए, पूरे स्थितियां ये हैं कि अधिकारियों को पहले रिटायरमेंट के बाद चिंता नहीं होती कि अब हमें क्या करना है। उसके बाद वो अपने घर लौट जाते थे, अपना जो भी काम धंधा, खेती बाड़ी करेंगे, व्यापार करेंगे, बच्चे की दुकान पे बैठेंगे, जो भी करेंगे।
जी। हम्म।
तो इसलिए उस चीज की उन्हें परवाह नहीं होती थी कि जो मैं फैसला ले रहा हूं इसके बाद मुझे कोई इसकी दिक्कत आने जा रही है।
हम्म। हम्म।
अब स्थितियां ये है कि उन्हें रिटायरमेंट के बाद की प्लानिंग भी करनी होती है और रिटायरमेंट की प्लानिंग बिल्कुल स्पष्ट है कि जो सत्ता की जितनी चापलूसी करेगा रिटायरमेंट के बाद उसको उतनी ही बड़ी पोस्ट मिल जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी आपने लखनऊ में देख ही लिया किस तरह से उनको विधान परिषद में ले जाया गया और इम्पोर्टेंट अरविंद शर्मा जी को दी जा रही है। तो ये अधिकारी लोग रिटायरमेंट के बाद की अपनी तैयारियों के तहत ही ये इस तरह से कठपुतली बनने को तैयार हो जाते हैं।
हम्म।
और दिल्ली तो इतना बड़ा सेंटर है पावर का, देश की राजधानी है, यहाँ तो जो भी होते हैं उनको तो मिल ही जाती है कोई ना कोई अच्छी पौधा। जो पुलिस के कहे के हिसाब, जो अधिकारियों के हिसाब से या नेताओं के हिसाब से, अपने अकाउंट के हिसाब से नहीं चलेगा तो वो घर में जो है अपनी घुइयां छीलेगा, और अगर उनके हिसाब से चलेगा तो उसके बाद उसे भी कहीं बना दिया जाएगा, कहीं को उसे एमएलए बना देंगे, कहीं एमपी बना देंगे, कहीं कोई और उसको प्रोफाइल दे देंगे, नहीं तो किसी जांच कमेटी का हेड बना देंगे, उसको गाड़ी घोड़ा मिल जाएगा। तो ये तो चीजें बदल गई हैं अब।
ठीक। ये चीजें बदल गई हैं अब। लेकिन एक चीज तो बताइए सर, राजधानी है दिल्ली, पूरे देश ही नहीं दुनिया की नजरें दिल्ली पर रहती हैं। वो दिल्ली की पुलिस अगर इतनी निकम्मी नाकारा साबित हो जाए, पुलिस कमिश्नर सिर्फ इस चीज की फिक्र करे कि रिटायरमेंट के बाद मेरा क्या होगा, तो क्या इन्हें कुछ भी अपनी नैतिकता का, अपने वकार का, अपनी इज्जत का कोई ख्याल नहीं रहा है अब?
कम से कम कल की जो उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके बाद तो लगता नहीं। अब आप ये देखें कि अमेरिका में कैपिटल में इतना बड़ा बवाल हुआ, कई लोग मारे गए और पूरी दुनिया में अमेरिका की जिस तरह से लानत मलानत हुई और वहाँ की पॉलिटिकल पार्टीज ने जिस तरह से इसका मजम्मत की और वहाँ पर अधिकारी तुरंत उसमें अपना इस्तीफा दे देते हैं। अगर नैतिकता होती तो तुरंत इस्तीफा दे देते ना वो।
हम्म।
26 तारीख की शाम तक इनका श्रीवास्तव साहब का इस्तीफा आ जाना चाहिए था, अगर वो उसका अपने आप को नैतिक दायित्व उसका स्वीकार करते तो।
हम्म।
लेकिन उसका नैतिक दायित्व तो उनके पास था ही नहीं। नैतिक दायित्व तो उनके पास था जो बैठे हुए बैठकें कर रहे थे, मीटिंग कर रहे थे और डिसीजन ले रहे थे कि इसको ये करना है, उसको वो करना।
हम्म।
तो एक कठपुतली की कोई नैतिक जिम्मेदारी नहीं होती। नैतिक जिम्मेदारी उन लोगों की है जो फैसले ले रहे थे। आप सीधे तौर पर बात कर सकते हैं तो आप गृह मंत्री की बात कर सकते हैं, आप प्रधानमंत्री की बात कर सकते हैं।
जी। जी।
नैतिक तौर पर जिम्मेदार वो थे, अमित शाह थे।
हम्म।
खासतौर पर अमित शाह का नाम मैं लेना चाहूंगा, वो गृह मंत्री हैं, वो बैठक कर रहे थे उस मुद्दे पर, पल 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 की उनके पास खबर थी, उन्हें इस्तीफा देना चाहिए इस मुद्दे पर।
हम्म। जी। जी।
अगर पुलिस कमिश्नर को अगर आप इससे स्पेयर भी कर देते हैं, बरी भी कर देते हैं कि चलिए तो कठपुतली था, तो जिसके हाथ की कठपुतली था तो उसको इस्तीफा देना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
कोई जिम्मेदारी तो ले, इसकी तो कोई जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं।
हम्म।
सबसे बड़ी बात ये कि अपनी नपुंसकता को ये ग्लोरीफाई करके बता रहे हैं, उसे बड़ा बड़ा करके बता रहे हैं कि देखिए हमने तो संयम से काम लिया।
हम्म।
इसे संयम से काम लेना नहीं, इसे नपुंसकता से काम लेना कहते हैं।
हम्म।
बहुत शुक्रिया सर, आपने बहुत बारीकी से तमाम चीज़ों पर रोशनी डाली, ये तक बताया कि पुलिस का क्या वकार होना चाहिए और आपने एग्जाम्पल दिया वॉशिंगटन का, वो भी एक ज़बरदस्त एग्जाम्पल है और उसकी मिसाल यहाँ पे कायम होनी चाहिए थी। पर लगता है अब ऐसे ऑफिसर पैदा होने शायद बंद हो गए हैं या उनकी पारिवारिक इतनी मजबूरियाँ हो जाती हैं, उनको इतना दबा के रख लिया जाता है कि सत्ता में बैठे लोग जो चाहें उनसे करवा सकते हैं। फिर ऐसे ही किसी सुलगते हुए उलझते मुद्दे लेकर हम आपके सामने होंगे हाजिर। फिलहाल अभी हमें दें इजाज़त।